नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। इसके पिछले वीडियो में हम बात कर चुके हैं प्रयोजनमूलक हिंदी और उसके स्वरूप को लेकर के, और आज हम बात करेंगे कार्यालयी हिंदी की। तो कार्यालय हिंदी से हमारा अभिप्राय है ऐसी हिंदी जो कि भारत के किसी भी दफ्तर में कामकाज के लिए प्रयोग की जाती है। तो सबसे पहले हम भारत के कार्यालयों की संकल्पना मोटे तौर पर समझने की कोशिश करेंगे। तो भारत में जो कार्यालय हैं वो केंद्रीय स्तर पर हैं, राज्य स्तर पर हैं, फिर जिला स्तर पर हैं, तहसील स्तर पर हैं और नगर स्तर पर हैं। इन स्तरों पर अनेक छोटे बड़े सरकारी, अर्ध सरकारी, गैर सरकारी कार्यालय हैं और इन कार्यालयों को हम ऑफिस भी कहते हैं। अंग्रेजी में ये कार्यालय ऑफिस कहलाते हैं और हिंदी में इसे हम कार्यालय कहते हैं। तो ये जो विभिन्न ऑफिस हैं, हर प्रकार के जो ऑफिस हैं, इन ऑफिसों में जो आपसी कामकाज के लिए, पत्राचार के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है उसको हम क्या नाम देते हैं? उसको हम नाम देते हैं कार्यालयी हिंदी। तो जो हमारी जो कार्यालयी हिंदी है वो भारत के विभिन्न कार्यालयों में प्रयोग की जाने वाली भाषा है। संविधान ने आ, हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया है। तो 1950 से लेकर के 1965 तक संविधान के अनुसार जो भारत के कार्यालय हैं वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में समान रूप से कार्य कर सकते हैं। और 1965 के बाद भी संविधान ने ये संविधान ने ये उपबंध रखा है कि अंग्रेजी को हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो लेकिन वर्तमान में हम अंग्रेजी और हिंदी में जो सरकारी कामकाज है, जो प्राइवेट कामकाज है, यानी कि कार्यालयों का जो कामकाज है वो संपन्न करते हैं। लेकिन उस समय जो ये उपबंध बनाने का जो मूल उद्देश्य था 1950 से लेकर 1965 तक हिंदी और अंग्रेजी का जो उपबंध था, उसका मुख्य जो उद्देश्य था वो यही था कि हिंदी के पूर्ण सक्षम होने तक जो कामकाज है वो अंग्रेजी में किया जाएगा और अंग्रेजी के हिंदी के पूर्ण सक्षम होने के बाद हिंदी में किया जाएगा। और सरकार जो है लगातार हिंदी को प्रोत्साहित करने का प्रयास कर रही है।
तो वर्तमान अब जो बात आती है, जो हमारे कार्यालय की हिंदी है, कार्यालयी हिंदी हम किसे कहेंगे? ठीक है तो जो हमारा कार्यालय की जो हमारी हिंदी है, उसका जो स्वरूप की अगर हम उसकी बात करें तो उसका स्वरूप वही है जो एक प्रयोजनमूलक हिंदी का स्वरूप है। कार्यालय हिंदी का स्वरूप और प्रयोजनमूलक हिंदी का स्वरूप जो है एक समान है, क्योंकि जो कार्यालय हिंदी है उसको हम जीवन के विविध क्षेत्रों में भी प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार जो हमारी जो कार्यालयी हिंदी है, इसको अनेक विद्वानों ने अलग-अलग नाम भी दिए हैं। ठीक है, तो जैसे प्रयोजनमूलक हिंदी को विद्वानों ने भिन्न-भिन्न नामों में बांटा था, उसी प्रकार कार्यालयी हिंदी को भी अलग-अलग नाम दिए हैं। तो इन नामों को एक, इन नामों पर एक बार दृष्टि डाल लेते हैं। तो पहला नाम जो इसको दिया है वो दिया है कार्यालयी हिंदी, ठीक है, और दूसरा नाम दिया है कार्यालयीन हिंदी, तीसरा दिया है प्रशासनिक हिंदी, चौथा नाम दिया है ऑफिशियल हिंदी, पांचवा नाम दिया है दफ्तरी हिंदी, छठा नाम दिया है कामकाजी हिंदी। तो जब हम इन सारे नामों को देखते हैं तो इनको देखने से हमें ऐसा लगता है कि ये सारे जो नाम हैं वो हमें क्या है, एक ही अर्थ देते हैं। जो कार्यालय हिंदी का अर्थ क्या है कि कार्यालयों में प्रयोग की जाने वाली भाषा। वैसे ही ऑफिशियल हिंदी का क्या मतलब है कि कार्यालय को ही अंग्रेजी में ऑफिस कहते हैं और ऑफिस में प्रयोग की जाने वाली हिंदी। दफ्तरी हिंदी, तो दफ्तर भी कार्यालय को कहा जाता है, यानी कि जो दफ्तर में प्रयोग की जाती है वो हिंदी। ठीक है, कामकाजी हिंदी, तो ऐसी हिंदी जो कामकाज के लिए प्रयोग की जा रही है वो कामकाजी हिंदी। तो कुल मिलाकर जो ये जो नामकरण है ये केवल इनका नामकरण से ये अलग-अलग हैं, इनका अर्थ क्या है एक ही है। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी कार्यालयी हिंदी है वो ऐसी हिंदी है जो कि भारत के विभिन्न कार्यालयों में सरकारी, गैर सरकारी, आपसी पत्राचार के लिए प्रयोग होने वाली, शासन के काम को सुचारू ढंग से चलाने के लिए प्रयोग की जाने वाली भाषा है और दो राज्यों के बीच महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच जब भी कोई पत्राचार किया जाता है तो वो हिंदी या अंग्रेजी किसी माध्यम में किया जाता है, तो जिस हिंदी का वहाँ पर प्रयोग किया जाता है उसे हम नाम दे देते हैं कार्यालयी हिंदी।
तो कार्यालय हिंदी को भी अनेक विद्वानों ने परिभाषित करने की कोशिश की है, अनेक विद्वानों ने इसकी परिभाषाएँ दी हैं, लेकिन इस संदर्भ में जो सबसे समीचीन परिभाषा है वो है डॉक्टर दंगल झाल्टे की। तो मैं आपको डॉक्टर जंगल झाल्टे की परिभाषा यहाँ पर बताऊंगी। तो वे कहते हैं, हिंदी भाषा की प्रशासनिक शैली अत्यधिक प्रयोजनमूलक तथा उपयोगी मानी जा सकती है। प्रशासनिक कामकाज के संबंधित वाक्य रचना, शब्द प्रक्रिया तथा कार्यालयी पद्धति के निर्वाह स्वरूप उसमें तटस्थता आदि दृष्टिगोचर होती है। तो दंगल झाल्टे का कहना है कि जो कार्यालयीन हिंदी है वो क्या है, एक प्रयोजन परक हिंदी है और उसकी जो वाक्य रचना है, जो उसकी शब्द प्रक्रिया है, उसका क्या है, एक उस वो एक उसकी एक पद्धति है, उसका एक मानक स्वरूप है और उस भाषा में हमें क्या है, तटस्थता दिखाई देती है। इस प्रकार हमारी कार्यालयी हिंदी आज समाप्त हो जाती है और अगले वीडियो में हम बात करेंगे पत्राचार की, और पत्राचार के साथ साथ हम फिर उसके आगे बात करने वाले हैं कार्यालयी पत्र से लेकर और कार्यालय के जो विभिन्न पत्र हैं उनके बारे में। तो आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।